हेलो दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और आज हम nutureclasses के तहत एक नया इनिशिएटिव लाए हैं जिसमें हम Geography जो भी हम NCERT पढ़ा चुके हैं तो हम उसके ही MCQ बेस्ड जो भी क्वेश्चन है हमारे NCERT के, हम उनको डिस्कस करेंगे। डेली हम 5 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे यहाँ पे, और जो आपको वेरियस स्टेट पीसीएस और यूपीएससी एसएससी जैसे एग्जाम के लिए बेनिफिट होंगे, क्योंकि डेली बेसिस पे आप देखो NCERT बुक तो रीड कर रहे हो, लेक्चर भी देख रहे हो, लेकिन आप अगर उन क्वेश्चंस को इम्प्लीमेंट अच्छे से कर ले जा रहे हो, करना जान रहे हो, कैसे क्वेश्चन करते हैं, अगर ये चीज सीख ले रहे हो और डेली प्रैक्टिस में आ जा रही है, तो आपके जो प्रारंभिक परीक्षा होगी आपकी, जो भी आपका प्रीलिम्स होगा, ठीक है, तो उसमें आपको काफी फायदा मिलेगा इन चीजों का, प्रैक्टिस बेस्ड क्वेश्चन। ओके, तो डेली आपको ये 5 क्वेश्चन मिलेंगे और NCERT बेस्ड होंगे, और हम आशा करते हैं कि ये आपको अच्छा लगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, prime meridian is a line of latitude और लॉन्गिट्यूड रिप्रेजेंटिंग। प्राइम मेरिडियन क्या होता है ये हम आपको पढ़ा चुके हैं, हमारे अगर लेक्चर आप देख रहे हैं तो उसमें आपको मिलेगा प्राइम मेरिडियन कि प्राइम मेरिडियन क्या है, और हिंदी वालों के लिए दोनों ही भाषाओं में है प्राइम मेरिडियन, जिसे हम यामोत्तर कहते हैं, दे-, देशांतर की एक रेखा है जो एक प्रतिनिधित्व करती है। तो चलिए आपको 30 सेकंड मिलते हैं और सही आंसर आप टिक मारिए अपना क्या है इसका। इसके बाद हम बताते हैं, डिस्कस करते हैं कि सही आंसर इसका क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आशा करता हूं आप समझ गए होंगे। तो प्राइम मेरिडियन की बात करें, प्राइम मेरिडियन पहले हम देख लेते हैं प्राइम मेरिडियन क्या है, कि हम पढ़ चुके थे अर्थ के बारे में, अर्थ पे जो भी ग्रिड थी, अर्थ को हमने अपनी सुविधा अनुसार डिवाइड कर रखा था, लैटिट्यूड जिन्हें अक्षांश बोलते थे और लॉन्गिट्यूड जिन्हें हम देशांतर बोलते थे। तो जो प्राइम मेरिडियन क्या है, एक देशांतर है, एक लॉन्गिट्यूड है। तो प्राइम मेरिडियन 0 डिग्री, किसी भी चीज का हम क्या करते हैं, किसी भी चीज का अगर हम काउंटिंग करते हैं अपनी सुविधा अनुसार कोई एक पर्टिकुलर नंबर ले, जैसे हम 0 ले लेते हैं, 0 से हम स्टार्ट करते हैं चीजें, वैसे ही हमने एक प्राइम मेरिडियन मान लिया जो ग्रीनिच, लंदन के ग्रीनिच से गया है ब्रिटेन के, और इसको हमने मान लिया 0 डिग्री से ही पास हुई है। ये 0 डिग्री लॉन्गिट्यूड है, देशांतर है, और ये जो पास होती है इसी को हम कहते हैं प्राइम मेरिडियन। प्राइम मेरिडियन के अगर हम इधर जाएंगे, ईस्ट में जाएंगे, तो हमारी और भी मेरिडियन है डिग्री पे, वेस्ट में हमारी मेरिडियन है और इसके जस्ट अपोजिट मेरिडियन है। तो आशा करता हूँ समझ गए होंगे। बाकी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे लिखी है, तो इसको आप हिंदी इंग्लिश दोनों में है तो आप पढ़ लेना इसको। तो प्राइम मेरिडियन क्या है? Zero degree longitude, 180 degree longitude, 360 degree longitude या नन ऑफ एबव। तो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड जो हमारा आंसर है वो हमारा क्या है? प्राइम मेरिडियन है। और, और जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड के जस्ट, ये जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड के जस्ट अपोजिट पीछे जो एक मेरिडियन होती है वो वन एट्टी, वो 180 होती है डिग्री लॉन्गिट्यूड, उसको कहते हैं 180 पे होती है। अब सवाल तो और इस पे बनते हैं कि प्राइम मेरिडियन कितने कॉन्टिनेंट से पास होती है, कितने वाटर बॉडी से पास होती है, कितने देशों को नॉर्थ टू सी। आगे हम जब डेली बेसिस पे क्वेश्चन आएँगे पांच पांच क्वेश्चन, तो हम आगे इस पे क्वेश्चन बनाएंगे, किस कितने टाइप के इस पे क्वेश्चन बन सकते हैं, हम इसको डिस्कस करेंगे। फिलहाल तो हमारा ये इसका आंसर हो गया जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड। तो आशा करता हूँ ये चीज समझ में आई होगी। चलिए हम अपने दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा है, हाँ चलिए पढ़िए पहले। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, हमें स्टेटमेंट देखना। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है एसएससी या स्टेट पीसीएस जैसे जो आपके एग्जाम है उनमें बहुत आते हैं। और वो एसएससी बोला, यूपीएससी, यूपीएससी जैसे। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले सबसे पहले ध्यान देना होता है बच्चों किस चीज पे, कि यहाँ पे क्या पूछा है। यूपीएससी में यहाँ पे बहुत खेल, यहाँ पे आपको इनकरेक्ट दे दे रखा है, इनकरेक्ट दे देगा, पूछ देगा आप इनकरेक्ट, आप तो आंसर सही मारोगे लेकिन आपका गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पे उसने इनकरेक्ट पूछा है। तो यहाँ पे आपको क्या पूछा है, यहाँ पे आप सही सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ें, क्या स्टेटमेंट है और क्या पूछा गया है, इस पर ध्यान जरूर दें, क्योंकि यही सहूलियत होती है जो एग्जाम हॉल में टाइम सबको ही दो घंटे मिलता है और उस दो घंटे में प्रेशर बहुत होता है। तो उस चीज को हम देखते हैं कैसे करते हैं, प्रैक्टिस से ही उस चीज को हम सॉल्व कर पाएंगे। तो पहला स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं अपने क्वेश्चन का कि Tropic of Cancer and Capricorn represent line of latitude. ये तो हमारा पहला स्टेटमेंट हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है the region of earth between them is called the torrid zone. ये हम पिछले लेक्चर में आपको जो सिक्स क्लास के NCERT पढ़ाई थी उसमें आपको पढ़ा चुके हैं ये चीजें, तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन कर ले जाएंगे आप। तो चलिए करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, तो कुछ टाइम आपको देते हैं, दस सेकंड का टाइम है आपके पास, पढ़िए सवाल को, या रिकॉर्डेड लेक्चर है तो आप पॉज करके आप अटेम्प्ट करें। तो चलिए हम करते हैं क्वेश्चन को। तो पहला है Tropic of Cancer and Capricorn को पहले हम समझ लें। तो देखो ये क्या है, दिस पार्ट, ये हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ये हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, और ये वाला जो क्षेत्र है इसको कहते हैं ट्रॉपिकल जोन। क्या कहते हैं बेटा? ट्रॉपिकल जोन। और ये वाला जो हमारा क्षेत्र है इसको कहते हैं टेम्पर्ड जोन, टेम्परेट जोन। और ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे टॉरिड जोन आ जाएगा आपका, आपका टॉरिड जोन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको बोला गया है कि आपको बताना है कि इनमें से कौन सा आपका स्टेटमेंट सही है कि region of the earth between them is called the torrid zone and temperate zone. तो पहला स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं कि यहाँ पे देखते हैं कि हमारा Tropic of Cancer and Capricorn के बारे में, और इसी ट्रॉपिकल जोन को ही हम क्या कहते हैं, टॉरिड जोन भी कहते हैं। तो इस चीज को याद रखना। ये आपका ये जो पोल्स वाला जो रीजन है इसको फ्रीज्ड जोन कहते हैं, फ्रीज्ड जोन। पोल्स होता है, सन रेज टिल्टेड होती हैं, कम पड़ती हैं, कम पड़ती हैं तो ये यहाँ पे ज्यादा टेम्परेचर नहीं होता है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा है बच्चों क्या है कि Tropic of Cancer and Capricorn represent line of latitude. सीधी बात है, ये लैटिट्यूड ही होते हैं, ये आप पढ़ चुके हो कि हॉरिजॉन्टल जो लाइनें होती हैं वो क्या होती हैं, वो लैटिट्यूड होती हैं। तो पहला स्टेटमेंट हमारा सही हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है the region of earth between them is called the torrid zone. Tropic of Cancer और कैप्रिकॉन के बीच का जो अर्थ है इसको हम टॉरिड जोन कहते हैं, तो ये भी हमारा सही है, इसको ट्रॉपिकल या टॉरिड जोन भी कहते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका टॉरिड जोन हो गया। दोनों ही आंसर आपके करेक्ट हैं, तो आपका आंसर क्या बना, both one and two only. Hindi वाले अटेंड कर लें इसको। तो चलिए आशा करता हूँ समझ में आया होगा। और अब ये देखो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे बहुत सारे सवाल बन सकते हैं, जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने पार्ट से, भारत के कितने स्टेट से पास होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने डिग्री से पास होती है। तो यहाँ पे बेटा ये गलत लिखा है, थोड़ा इसको करेक्ट कर लें, ये साउथ नहीं है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है, ठीक है। हम्म।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम अपना देखते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, और इसमें आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसको बड़ा सावधानी पूर्वक पढ़िएगा क्योंकि छोटे-छोटे टर्म होते हैं। सबसे पहले इसमें क्या पूछा, ये यूपीएससी टाइप का क्वेश्चन है और आपका स्टेट पीसीएस में भी पूछा जा सकता है। तो इसमें क्या है, पहला आपको स्टेटमेंट पूछा है करेक्ट। करेक्ट सबसे पहले आप यहाँ पे गौर कीजिए क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो फर्स्ट क्या है यहाँ पे, फर्स्ट स्टेटमेंट है when earth move around its own axis it is called the revolution. Okay, and second पढ़ते हैं when earth move it in its, uh, orbit it is called the rotation. Okay, third है हमारा statement, the rotation result in change of season and revolution result in day and night. चलिए चलिए अटेंड करते हैं क्वेश्चन को। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, देखो हम लेक्चर में आपको NCERT जब पढ़ाई है तो उसमें आपको दो चीजें पढ़ा चुके हैं। दो मोशन ऑफ द अर्थ थी, मोशन ऑफ द अर्थ पढ़ाई थी, और उन मोशन ऑफ द अर्थ में हमने दो मोशंस पढ़ाई थी। एक तो आपको पढ़ाई थी बेटा रिवॉल्यूशन और एक आपको पढ़ाई थी रोटेशन। दो तरह की मोशन होती है, एक रिवॉल्यूशन होती है, एक रोटेशन होती है। रिवॉल्यूशन में बेटा क्या होता है, जब अर्थ क्या करती है, एक सर्टन ऑर्बिट पर सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है। एक सर्टन ऑर्बिट है, ये क्या है, एक ऑर्बिट है, और इस पे अर्थ क्या कर रही है, सन के चारों तरफ चक्कर लगा रही है। तो इस मोशन को क्या कहते हैं, इस मोशन को रिवॉल्यूशन कहते हैं, हिंदी में परिक्रमण कहते हैं जिसे परिक्रमण। और रोटेशन क्या कहते हैं, जिसे घूर्णन कहते हैं। और रोटेशन कहते हैं जब अर्थ अपनी ही एक्सिस पे क्या करती है, अपनी ही एक्सिस पे घूमती है, रोटेट करती है, तो उसको रोटेशन कहते हैं, जिसे हिंदी में घूर्णन कहते हैं। और तो आशा करता हूँ ये चीज समझ में आ गई। हम्म, तो पहला स्टेटमेंट है the earth move around it own axis, अपनी एक्सिस पे घूम रही है तो उसे रिवॉल्यूशन कहते हैं, गलत। उसे क्या कहते हैं बेटा, उसे रोटेशन कहते हैं, रोटेशन कहते हैं। फिर कह रहा है when the earth move it in it orbit it is called a rotation, गलत, दोनों ही अल्टर चेंज कर दिए गए। यहाँ पे इसे कहेंगे रिवॉल्यूशन। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट का, अब हम देखते हैं एलिमिनेशन से हम ये अपना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं। तो देखो पहला जहाँ गलत वो स्टेटमेंट हो ही नहीं सकता। चलिए दूसरा है वो भी स्टेटमेंट नहीं हो सकता, ठीक है। अब या तो डी होगा या तीसरा होगा, तो स्टेटमेंट तीसरा हमें चेक करना पड़ेगा, एलिमिनेशन इसमें ज्यादा कारगर नहीं है। तो तीसरा है कि rotation result in change of season and revolution result in day night. हम आपको पढ़ा चुके हैं और आपने पढ़ा भी होगा जब NCERT पढ़ी होगी कि जब एक्स अपनी अर्थ अपनी एक्सिस पे रोटेट करती है तो दिन रात बनते हैं। क्या बनते हैं? डे एंड नाइट। कब बनते हैं? ड्यू टू रोटेशन। रोटेशन के कारण ही डे एंड नाइट बनते हैं। और रिवोल्यूशन के कारण क्या होते हैं? जब अर्थ अपने ऑर्बिट, एक सर्टन ऑर्बिट में क्या करती है, सन के चारों तरफ रिवॉल्यूशन करती है, तो वो क्या होता है, उससे आपके रिवॉल्यूशन के कारण आपके क्या बनते हैं, आपके सीजन्स बनते हैं। तो यहाँ पे तो उल्टा लिखा है कि रोटेशन से सीजन बोल रहा है, रिवॉल्यूशन से डे एंड नाइट, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा क्योंकि रोटेशन से बेटा क्या बन रहा है, रोटेशन। अब रोटेशन की बात करें तो रोटेशन से आपका क्या बन रहा है, यहाँ पे सीजन नहीं बनना है, यहाँ रिवॉल्यूशन होना चाहिए, रिवॉल्यूशन होना चाहिए, और यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए बेटा, यहाँ पे रोटेशन होना चाहिए, तब आपका सही हो जाएगा। तो तीनों ही स्टेटमेंट गलत है, तो तीनों स्टेटमेंट गलत, तो आंसर हमारा क्या हुआ, आंसर हमारा हुआ D, none of the above. तो उम्मीद करता हूँ ये चीज समझ में आई होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा द इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन, मेरिडियन क्या है, इस पे बात करते हैं। तो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन की बात करते हैं। तो चलिए, तो उम्मीद करता हूं कि आपने अटेंड कर लिया होगा क्वेश्चन। तो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन की बात करते हैं। तो देखिए ये क्या है इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन। देखो क्या किया गया है कि हर कंट्री का एक जो क्षेत्र है, जो एरिया है, वो बहुत ज्यादा है। तो प्राइम मेरिडियन से सबका तो हम टाइम डिसाइड कर नहीं सकते हैं, तो हर एक कंट्री के मिड से एक टाइमलाइन पास, पास की गई है और उसके ही अकॉर्डिंग इस पूरे इस कंट्री का क्या किया जाता है, इस कंट्री का हम जैसे ये इंडिया है और भी कंट्री है, उनका हम क्या करते हैं, इस स्टैंडर्ड मेरिडियन के अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं उस उस जो भी पर्टिकुलर एरिया है या जोन है उसका हम टाइम डिसाइड करते हैं। किसके अकॉर्डिंग, प्राइम मेरिडियन के अकॉर्डिंग। तो हमारा इंडिया का जो प्राइम मेरिडियन वो कितने से जाता है बेटा, वो 82 डिग्री एंड 30 मिनट ईस्ट से पास होता है। और वो कहां से पास होता है ये देखो, उत्तर प्रदेश, अगर ये इसको नीचे सीधा किया जाए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और झारखंड, और फिर आपका उड़ीसा, उड़ीसा के बाद आपका आ जाता है कहाँ पे बेटा, उड़ीसा के बाद आपका आ जाता है आंध्र प्रदेश।
ठीक है, नहीं नहीं ये छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, यहाँ से आपका पास होता है प्राइम मेरिडियन। ये पुराना मैप लगा हुआ है, नया मैप लगाना भूल गए। ये यहाँ पे ऐसे करके, ये लद्दाख है, ये जम्मू एंड कश्मीर है, ठीक है। तो देखो इंडियन स्टैंडर्ड में इस पे और भी सवाल क्वेश्चन बनेंगे आगे जब हम करेंगे तो और भी क्वेश्चन इसमें देखेंगे। नॉर्थ टू साउथ कितने स्टेट से पास होती है प्राइम मेरिडियन, बहुत सारी चीजें हैं, तो इसलिए अभी हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं। ये एक्सप्लेनेशन लिखी है, आप इसको पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे कितने पे डिग्री पे पास होती है हमारी, देखते हैं। 77.5 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड नहीं, 82.5 degree east longitude yes, 82 degree west longitude नहीं, क्योंकि इंडिया प्राइम मेरिडियन के ईस्ट में है, ये प्राइम मेरिडियन है और मेरिडियन के ईस्ट में इंडिया है, तो 82.5 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड ये हमारा आंसर बन गया। ये तो किसी हाल में आंसर नहीं है। तो आशा करता हूँ ये चीज समझ में आई होगी। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन, इक्विनॉक्स विषुव क्या होता है? तो इक्विनॉक्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं और ये सिक्स क्लास के NCERT से सवाल है कि इक्विनॉक्स में क्या होता है। Lunar eclipse, solar eclipse, both A and B and equal day and night on earth. तो चलिए देखते हैं इक्विनॉक्स क्या होता है। ये जो पोजीशन होती है इसको क्या कहते हैं? इक्विनॉक्स कहते हैं। और यहाँ पर जो सन रेज होती हैं वो क्या करती हैं? इक्वेटर पर पड़ती हैं, इक्वेटर पर पड़ती हैं तो दिन रात क्या होते हैं? Day and night, day and night क्या होते हैं बेटा? इक्वल होते हैं, दोनों ही इक्वल होते हैं। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साउदर्न साउदर्न हेमिस्फीयर में दोनों में दिन और रात कैसे होंगे? डे एंड नाइट इक्वल होते हैं। ये हम आपको अच्छे से बता चुके हैं और ये चीज आपने पढ़ी भी होगी, तो उम्मीद करता हूँ ये चीज समझ में आ रही होंगी आपको, ठीक है। इन दोनों पोजीशन पर, और ये दोनों पोजीशन कब आती हैं? एक ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को आती है और एक आती है आपको ट्वेंटी थ्री सितंबर को, इक्विनॉक्स कंडीशन। तो चलिए हमारा क्वेश्चन क्या, आंसर क्या होगा? लूनार इक्लिप्स होगा नहीं, ये दोनों नहीं होंगे, तो हमारा आंसर बनेगा डी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये सीरीज आपको पसंद आएगी, ये डेली आपको मिलेगी इसी चैनल पर, और इस TELEGRAM CHANNEL पर आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा और आपको इस लेक्चर की पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दी जाएगी, जो आपको अभी एमसीक्यूज कराए गए। डेली फाइव एमसीक्यूज NCERT बेस्ड मिलेंगे, जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे।
आपके एग्जाम के लिए, जो एसएससी है, स्टेट पीसीएस है और आपके जो यूपीएससी है, उसमें कैसे क्वेश्चन, अगर आप डेली बेसिस पे अगर इसको करते रहते हैं तो क्या है आपकी मतलब प्रैक्टिस में आ जाएंगे, जब आप एग्जाम में करने बैठेंगे तो आपको आसानी होगी। तो चलिए कल हम मिलते हैं फिर सुबह मॉर्निंग में, और इस जो ये लेक्चर है इसकी जो पीडीएफ है एमसीक्यूज की और वीडियो लिंक की इस TELEGRAM CHANNEL पे अभी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो चलिए, गॉड ब्लेस यू ऑल एंड जय हिंद।